नमस्कार दोस्तों, मैं Aditya Mohan Thakur इस चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। यहां पर हम बेसिक हिंदी सीखते हैं वर्ड टू वर्ड। 60 वीडियो की सीरीज़ हम बना चुके हैं जिसमें सभी मात्राओं के बारे में हमने बताया है। उसके बाद हम नाम लिखने की सीरीज़ की 10 वीडियो बना चुके हैं। ये इस सीरीज़ की वीडियो नंबर 11 है। जो इस सीरीज़ की पहली वीडियो थी उस पर 4 लाख से ज़्यादा लोग व्यूज़ दे चुके हैं, तो उसके लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। और इसी सीरीज़ की 11वीं वीडियो हम देख रहे हैं इस चैनल, इस वीडियो में हम देखेंगे और शब्दों को लिखेंगे। तो शब्दों को अच्छे से सुने और मेरे साथ साथ लिखने की कोशिश करें। मैं पहले शब्दों को बोलूँगा और साथ के साथ लिखूंगा, तो आप भी, मैं आशा करूँगा कि आप भी पेंसिल उठाएंगे, पेन उठाएंगे और अपनी कॉपी पर मेरे साथ लिखेंगे। और वीडियो के लास्ट में कुछ अभ्यास भी दूंगा, इससे अलग मैं वाक्यों का अभ्यास भी दूंगा, उन अभ्यास को भी आप करेंगे। और लास्ट में ये भी बताएंगे कि आपके कितने शब्द सही हुए, कितने शब्द गलत। लगभग 50 शब्द मैं इसमें लिखवाऊंगा, 50 नाम मैं लिखवाऊंगा। तो चलिए हम अभ्यास की तरफ बढ़ते हैं। पहला नाम है मेरा सपना। क्या नाम है मेरा? सपना। स प ना, सपना। ये हमारा पहला नाम हुआ। इसी तरह हम 50 नाम लिखेंगे जिसमें सभी मात्राएं हिंदी की आएगी। दूसरा है दिलचस्पी। क्या है? दिलचस्पी एक शब्द है, नाम नहीं है। दिल चस्पी, दिलचस्पी। अब ये आधा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे स का आधा साउंड आया, दिलचस्पी, चस्पी, स के साथ सीधा प आ गया, तो इसीलिए ये आधा हुआ। अगला नाम है मोनिका। मो नि का, मोनिका। अगला नाम है इंदु। इन दु, इंदु। अगला नाम है इसी से जुड़ा हुआ बिंदु, ठीक है, बिंदु। अगला नाम है कमलकांत। क म ल, कमल कांत, कमलकांत। आसान और मुश्किल दोनों नाम हम सीखेंगे। दिवाकर, दी वा क र, दिवाकर। अगला नाम है भानुमति। भानु, भानु म ती, क्या बना हमारा? भानुमति। अगला नाम है सरिता। स रि ता, सरिता। अगला नाम है शकुंतला। श कुन, तो कुन आया ना, कुन त ला, शकुंतला। क्या बना? शकुंतला। और इस लिस्ट का नाम, लास्ट नाम है हमारा कृपा शंकर। कृपा शंकर, कृपा शंकर। तो मुझे आशा है इतने नाम आपने लिख लिए होंगे। अब देखिए कि कितने सही हैं कितने गलत। एक बार फिर से हम इन्हें रिपीट कर लेते हैं। सपना, दिलचस्पी, मोनिका, इंदु, बिंदु, कमलकांत, दिवाकर, भानुमति, सरिता, शकुंतला, कृपाशंकर। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम। कुंवर सिंह। क्या नाम है? कुंवर सिंह।
कु व र, कुंवर सिंह, कुंवर सिंह। अगला नाम है मुमताज, मुमताज, क्या बना? मुमताज। अगला नाम है सुचिता, क्या बना? सुचिता, सुचिता। तो मुझे आशा है सभी चीज़ें आपको अच्छे से दिख रही होंगी और अच्छे से अभ्यास आप कर रहे होंगे। अगला नाम है हमारा शशांक, श शा क, अब शशांक, अंक यहाँ पे आया ना तो यहाँ पे बिंदी आएगी, शशांक। अगला नाम है दर्शील, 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 तो र के साथ श की आवाज़ आई इसीलिए ये ऊपर आया। और लास्ट है हमारा दर्शील, ये हमने र के प्रकार में इसको सीखा हुआ है। अगला नाम है मनोहर, म नो ह र, मनोहर। अगला नाम है सुरेंद्र, सु रे न द्र, सुरेंद्र। अगला नाम है परमानंद, प र मा, परमा नंद, परमानंद। अगला नाम है अदनान, अ द ना न, अदनान। अगला नाम है शीनू, शी नू, शीनू। अगर इसी पे स होता तो बनता सीनू, ये बनता सीनू जो कि गलत है। क्या नाम होता है? शीनू, ठीक। अगला नाम है यशोदा, य शो दा, यशोदा। अगला नाम है कन्हैया, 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 ठीक है। अगला नाम है इसी से जुड़ा हुआ श्याम, क्या नाम है? श्याम। अगला नाम है युधिष्ठिर, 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 ये आधा श है। अगला नाम है दुर्योधन, दुर्योधन, दुर्योधन। अगला नाम है जयंत, ज यन न आया ना, य के साथ न ऊपर अटका हुआ आया तो ऊपर बिंदी आएगी, जयंत। अगला नाम है मारीच, मा री च, मारीच। अगला नाम है अंगद, अंग द, अंगद। अगला नाम है भीमराव, भीम राव, भीमराव। अगला नाम है केशव, के श व, केशव। अगला नाम है कुलवंत, कुलवंत, क्या नाम है? कुलवंत। अगला नाम है झुमरी, झुमरी गांव में नाम होता है, गांव देहात में ये नाम होते हैं, झुमरी। अगला नाम है सिकंदर, सी कन द र, सिकंदर। अगला नाम है सुलेमान, क्या नाम है? सुलेमान, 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 ठीक है। अगला नाम है रौनक, र न क, रौनक। अगला नाम है मंजीत। क्या नाम है? मनजीत, मंजीत। अगला नाम है अदिति। क्या नाम है? अदिति, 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 ठीक है। अगला नाम है सुबोध, सुबोध, सुबोध। और जब भी हम नाम लिखते हैं तो किस तरह से उसका नाम पुकारा जाता है इस पे बहुत डिपेंड करता है। किसी का नाम अदिति पुकारा जाता है, कोई अदिति कहता है, कोई अदिति कहता है। तो इस तरह से अलग-अलग तरह के साउंड के अलग-अलग मात्राएं लग जाती है। अगर अलग स्वर आ रहा है तो उसका अलग मात्रा लगेगी, ठीक। अगला नाम है रीता, रीता, रीता। अगला नाम है कुलविंदर, कुल विन द र, कुलविंदर। अगला नाम है विक्की, विक्की, विक्की। और अगर आप कुछ नाम चाहते हैं जिनको मैं हिंदी में लिख के बताऊं तो आप उन मुझे इंग्लिश में भी, मतलब इंग्लिश में भी टाइप करके नीचे लिख सकते हैं, मैं उनकी भी सीरीज़ बनाऊंगा। कुछ लोग कहते हैं कि कठिन नाम लिख कर दिखाइए जो आपको लिखने नहीं आते, तो कहीं से लिखा हुआ उन्हें आप इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी मुझे फ़ोटो भेज सकते हैं, बट एक साथ बीस तीस नाम भेजिएगा ताकि उसकी एक मैं वीडियो अलग से बना सकूँ। अगर आप एक दो नाम भेजेंगे तो उन सभी को इकट्ठा करके लिखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो आप बीस तीस कठिन शब्द लिख कर मुझे इंस्टाग्राम आदित्य मोहन ठाकुर पर भी भेज सकते हैं। मैं आपके लिए सपोर्टिव हूँ, अगर आप सभी मेरे लिए सपोर्टिव होंगे, जैसे जैसा मैं अपनी वीडियोज़ में कहता हूँ, अगर वैसी वैसी चीज़ें फॉलो करेंगे तब। अगला नाम है प्रिंस। क्या नाम है? प्रिंस, प्रिंस। अगला नाम है सिमरन, सिमरन, सिमरन। अगला नाम है वंश, वंश, वंश। इसी से जुड़ा हुआ एक रंश भी होता है। अगला नाम है रितेश, रितेश, रितेश। अगला जो है हम सिर्फ बाद के नाम लिखने हैं, जैसे कि क्या होता है शर्मा, और जैसे होता है चौधरी, क्या होता है चौधरी, ज़्यादा चौधरी बनने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसी के साथ कुछ होता है पांडे, क्या होता है पांडे। उसी के साथ होता है सिंह, क्या होता है सिंह। उसी के साथ हमारा होता है कुशवाहा, क्या होता है कुशवाहा, नाम के आगे होता है रजत कुशवाहा, राहुल कुशवाहा। उसी के बाद यादव। तो कुछ लोगों का ये भी कहना था कि बाद की चीज़ें भी लिखवाएं ताकि पूरा नाम लिखने में हमें आसानी हो। उसके बाद कुमार लगता है बहुत लोगों के नाम के पीछे, ठीक। उसी के बाद देवी लगता है, और बहुत सारी चीज़ें लगती है जिन्हें हम आगे और वीडियो में कवर करेंगे। अभी तक तो हमारा यही था। तो मुझे आशा ये सभी चीज़ें आपने अच्छे से लिखी होगी और नीचे कितने सही हुए ये भी मुझे बताइए। अब थोड़ा सा और एडवांस कर लेते हैं हम इनके साथ। जैसे मंजीत, तो क्या करना है आपको, इन नाम के साथ और भी अभ्यास करना है। और दोस्तों अगर आप अभ्यास करना चाहते हैं ना तो थोड़ा खुद का दिमाग भी चलाइए, सभी चीज़ें मुझ पर डिपेंड ना रहें, सभी चीज़ें मेरे पर जिम्मेदारी मत डालिए, कुछ जिम्मेदारी आप खुद से भी निभाइए। जैसे कि मैंने कई वीडियो में कहा है कि जो भी नाम मैं लिखवाता हूँ, जो भी शब्द लिखवाता हूँ, उनसे वाक्यों का अभ्यास भी कीजिए। जैसे मंजीत मेरे चाचा जी का नाम है, तो इस तरह से लिख सकते हैं, शायद हो भी, जैसे मंजीत मेरे चाचा जी का नाम है। अब कुछ लोग बोलते हैं कि सर हम चेक कहाँ से कराएं, तो अपने आसपास किसी एक अच्छे दोस्त को तो ढूंढिए जो पढ़ा लिखा हो, अपना माहौल सुधारिए, अच्छे लोगों से बातचीत कीजिए, जो थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा हो, जो सपोर्टिव हो, ऐसा दोस्त ढूंढिए अपने आसपास, ठीक है। अगर सारी उम्मीद मुझसे रखेंगे तो शायद मैं आपके लिए पूरे काम नहीं कर सकता, ठीक है, मैं हर किसी को सपोर्ट नहीं कर सकता। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, अपने आसपास किसी दोस्त को बनाएंगे, समाज में भी निकलेंगे और अच्छे दोस्त बनाने की कोशिश करेंगे जो आपकी हेल्प करें। हर कोई आपकी हेल्प करना चाहेगा अगर आप उससे सही मैनर में बात करेंगे तब। जिसको पढ़ना लिखना आता है उसको सिर्फ थोड़ी सी इज्जत चाहिए, अगर आप उसको थोड़ी सी इज्जत दे देंगे तो वो तहे दिल से आपकी मदद करेगा, जिस तरह से मैं आप लोगों को वीडियोस बनाकर मदद करता हूँ। अगला है, जैसे मान लीजिए सुबोध हमने लिखा, तो सुबोध से कुछ लिख लीजिए। सुबोध मेरे पिताजी का नाम है, सुबोध मेरे चाचा जी का नाम है, सुबोध मेरे माताजी का नाम है। अब जैसे सुबोध सब्जी बेचता है, इस तरह से भी लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है जो मैंने लिखा वही, इससे बहुत सारे शब्द और वाक्य बना सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि कितना आप कर पा रहे हैं। सुबोध सब्जी बेचता है। जो दूसरों को दोष देते रहते हैं वो अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाते, तो अपने लिए काम कीजिए, ठीक है। अब जैसे कुलविंदर है, क्या कुलविंदर, कुलविंदर, ठीक। तो कुलविंदर से आप कैसे बना सकते हैं, कुलविंदर की कपड़े की दुकान है, क्या कर सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने बोला है वही आप बनाएंगे। कुलविंदर की, यहाँ जगह नहीं है, नीचे लिख देता हूँ, कपड़े की दुकान है, कुलविंदर की कपड़े की दुकान है। इसी तरह प्रिंस, क्या था हमारा, प्रिंस। तो ये सब चीज़ें मैं क्या लिख रहा हूँ, जो असल में मेरी ज़िंदगी में आसपास में है ना, मेरे दोस्त, मेरे भाई, जो आसपास दुकान है, मैं वही चीज़ें लिख रहा हूँ। तो आप भी वही चीज़ें लिखने की कोशिश कीजिए जो आपके आसपास असल में है। जैसे सपना नाम है तो सपना नाम का आपकी लाइफ में कोई होगा, आपकी बहन होगी या दूर के रिश्तेदार होगी या कोई आपका फ्रेंड होगा, तो उनसे जुड़ी हुई चीज़ें लिखें और आसपास चेक कराने की कोशिश करें, ठीक है। सभी काम यहाँ पर नहीं होंगे, यहाँ एक तरह का अभ्यास मैं दे सकता हूँ। जब हम ऑनलाइन सीखते हैं तो कुछ कुछ डिफ़िकल्टीज़ होती है, उन डिफ़िकल्टीज़ को भी हमें सामना करना पड़ेगा। मैं हर किसी को सपोर्ट नहीं कर सकता, जैसे कि मैं हर वीडियो में भी कहता हूँ, मैं आइडियाज़ आपसे शेयर कर सकता हूँ, मात्राएं सिखा सकता हूँ, उनको बेहतर तरीके से, बेहतर से बेहतर आप ही फ़ायदा उठाएंगे अगर आप सभी चीज़ों को ढंग से सीखेंगे। जो सच में सीखना चाहता है वो जैसा जैसा मैं अपनी वीडियोस में मैंने कराया हुआ है, जो चीज़ें मैंने कराई हुई है, 190 वीडियोस बनाई हुई है, उनको वैसे वैसे फॉलो करते रहिए, आपको खुद ही रिजल्ट मिलेगा अगर आप शुरुआत से सभी चीज़ें करेंगे तो। और थोड़ी सी मेहनत यूट्यूब को सीखने में करेंगे कि यूट्यूब AMT Classes चैनल पर वीडियोज़ कैसे लगी हैं। तो अब जैसे प्रिंस है तो प्रिंस प्रिंस से मैं क्या बना रहा हूँ, राजनीति में दिलचस्पी रखता है। कौन राजनीति में दिलचस्पी रखता है? प्रिंस। प्रिंस राजनीति में, अब दिलचस्पी हमने पहले लिखा था ना, तो वही यूज़ कर रहा हूँ, दिलचस्पी, दिलचस्पी रखता है। प्रिंस राजनीति में दिलचस्पी रखता है। और ये सभी फोटोज़ मैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज Aditya Mohan Thakur पर डाल देता हूँ, तो वहाँ पर भी अपडेट रहें, वहाँ पर भी कुछ कुछ चीज़ें मैं अपडेट करता रहता हूँ। अगला है बंटी। क्या है? बंटी। ये तो बहुत नाम चलता है। जैसे बंटी की शादी होने वाली है, कुछ भी लिख सकते हैं आप, बंटी की शादी होने वाली है। नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं अगर आप हिंदी में टाइपिंग कर पाते हैं तो, बंटी की शादी होने वाली है। अब लास्ट इसी तरह शर्मा, शर्मा से भी आप लिख सकते हैं, शर्मा जी का लड़का नई गाड़ी लाया है, शर्मा जी का लड़का नई गाड़ी लाया है, नई गाड़ी लाया है, शर्मा जी का लड़का नई गाड़ी लाया है। तो मुझे आशा है आपने पूरा अभ्यास किया होगा, थोड़ा बहुत हिंदी के बारे में, हिंदी मात्राओं के बारे में यहाँ पर अभ्यास किया होगा। सिखाने के लिए 60 वीडियो की सीरीज़ मैंने अपने चैनल पर बनाई हुई है, तो आप उन 60 वीडियोस को देखें और सीखते रहें। शुरुआत से 1 से लेकर 60 तक देखते रहें बिना रुकावट के। 60 वीडियो आप देख लेंगे तो काफ़ी कुछ नया सीख जाएंगे हिंदी में। अब एक बार मैं सभी नाम को जो भी मैंने लिखा है उस सभी चीज़ों को रिपीट कर देता हूँ, या कुछ लोगों ने अभी तक नहीं लिखा होगा वो आप सुन सुन के भी लिख सकते हैं और बाद में इस वीडियो का स्क्रीनशॉट खींच के आप उसे चेक भी कर सकते हैं। पहला था सपना, दिलचस्पी, मोनिका, इंदु, बिंदु, कमलकांत, दिवाकर, भानुमति, सरिता, शकुंतला, कृपाशंकर, कुंवर सिंह, मुमताज, सुचिता, शशांक, दर्शील, मनोहर, सुरेंद्र, परमानंद, अदनान, शीनू, यशोदा, कन्हैया, श्याम, युधिष्ठिर, दुर्योधन, जयंत, मारीच, अंगद, भीमराव, केशव, कुलवंत, झुमरी, सिकंदर, सुलेमान, रौनक, मंजीत, अदिति, सुबोध, रीता, कुलविंदर, विक्की, प्रिंस, सिमरन, वंश, रितेश, शर्मा, चौधरी, पांडे, सिंह, कुशवाहा, यादव, कुमार, देवी, मंजीत। मंजीत मेरे चाचा जी का नाम है। सुबोध, सुबोध सब्जी बेचता है। कुलविंदर, कुलविंदर की कपड़े की दुकान है। प्रिंस, प्रिंस राजनीति में दिलचस्पी रखता है। बंटी, बंटी की शादी होने वाली है। शर्मा, शर्मा जी का लड़का नई गाड़ी लाया है। इस तरह से ये सिर्फ एक अभ्यास है। मेरा लक्ष्य है कि वीडियोस बनाकर आप लोग अभ्यास कर सकें, सीखने के लिए, पढ़ने के लिए, अलग-अलग तरह से अभ्यास करने के लिए आपको इधर-उधर ना जाना पड़े। मेरी वीडियोस के द्वारा, मेरे चैनल के द्वारा आप लोगों को हेल्प हो सके। बस मेरा इतना छोटा सा लक्ष्य है और लोग हिंदी की मात्राओं में इधर-उधर ना भागना पड़े। ये चीज़ें स्कूल में भी कराई जाती है, बट अब ये चीज़ें बहुत कम हो गई है स्कूल में, इसीलिए बच्चों को दिक्कत होती है। इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया कि जिनको इस तरह की दिक्कत होती है उनको सभी चीज़ें एक साथ एक चैनल पर मिल सके। अगर आप इसी तरह इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो हमारे आसान विद आदित्य चैनल से जुड़ सकते हैं और 280 प्लस वीडियोस वहाँ पर भी अपलोड है बेसिक इंग्लिश की। लाइन वाइज वीडियोस देखने के लिए आप वहाँ की playlist को चेक कर सकते हैं। playlist में सभी वीडियोस लाइन वाइज लगी हुई हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।